दोस्तों, सबसे पहले तो आप इस हेयर पैक का कलर देख लीजिए, है ना कितना ज़्यादा डार्क black कलर, और वो भी इंस्टेंटली आया है बिना किसी मेहंदी के या हेयर डाई के। गैस फ्लेम को ऑन करिए और उस पर चढ़ा दीजिए एक लोहे की कढ़ाई। इसमें मैं डाल रही हूँ एक गिलास चाय का पानी। एक गिलास पानी में मैंने दो चम्मच चाय की पत्ती को उबाल के रख लिया था इसका पानी। फ्लेम यहाँ पे मैंने लो टू मीडियम रखा है। अब इसमें हम डालेंगे दो से तीन चम्मच कॉफ़ी पाउडर। आप अपनी हेयर लेंथ के हिसाब से डाल सकते हैं, मेरे बाल लंबे हैं तो मैं तीन चम्मच डालूंगी कॉफ़ी पाउडर। और कोई भी कॉफ़ी आप ले सकते हैं, मैं यहाँ पे नेस्कैफ़े ले रही हूँ। और इसके बाद हम डालेंगे दो से तीन चम्मच हिबिस्कस पाउडर, यानी कि गुड़हल का फूल का पाउडर। ये ऑनलाइन लिया है मैंने, आप चाहें तो घर पे बना सकते हैं, ग्रॉसरी स्टोर से ले सकते हैं या फिर ऑनलाइन ले सकते हैं। दो चम्मच मैंने डाल दिया है हिबिस्कस पाउडर। इन सबको हमें साथ में बॉईल करना है, तो फ्लेम को लो रखिएगा। इसके बाद मैं डालूंगी आंवला पाउडर, जो हमारा मेन इंग्रेडिएंट है। या मैं ओरिगन्स ब्रांड का आंवला पाउडर यूज़ कर रही हूँ। हम आंवला पाउडर की ही मेहंदी बना रहे हैं तो उसे हम ज़्यादा क्वांटिटी में डालेंगे, यानी अपनी हेयर लेंथ के हिसाब से आप डालिए। मैं यहाँ पे छः से सात चम्मच ले रही हूँ क्योंकि मेरे बाल लंबे हैं, आपके छोटे हैं तो आप और कम डाल सकते हैं। बस इन्हें अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है ताकि कोई भी लम्स नहीं रहे, एक स्मूथ पेस्ट तैयार हो जाए। अच्छी तरीके से इन्हें मिक्स करते हुए आपको चलाना है और बॉईल करना है जब तक ये पूरी तरह से ड्राई नहीं हो जाए, यानी हल्का सा गीला रहे और कम्प्लीटली ड्राई हो जाए, क्योंकि एक और इंग्रेडिएंट है जो हम तब डालेंगे जब मेहंदी हमारी बन जाएगी, यानी इसको सोक करने के बाद सात से आठ घंटे बाद डालेंगे। तो देखिए दोस्तों, कितना ज़्यादा स्मूथ पेस्ट हो गया है ये। अब इसमें जो थोड़ा सा पानी और बचा है उसे भी हम ड्राई आउट कर लेंगे। जैसे मैंने बताया कि एक इंग्रेडिएंट और डालना है तो इसे हम अच्छी तरीके से सुखा लेंगे। ये देखिए, ऐसा ही स्मूथ कंसिस्टेंसी में होना चाहिए। अगर लम्स रहेंगे तो आपके बालों में अच्छी तरीके से मेहंदी नहीं लगेगी और अच्छा कलर नहीं आएगा। तो मैंने यहाँ पे इसे कम्प्लीटली सुखा लिया है, बस हल्का सा गीला छोड़ा है। गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और सात से आठ घंटों तक इसे ऐसे ही रहने देंगे, ऐसे ही सोख होने देंगे। तो देखिए दोस्तों, सात से आठ घंटे बाद कुछ ऐसा कलर है मेहंदी का। इसमें हम डालेंगे अपना बहुत ही बढ़िया सा इंग्रेडिएंट जो है एग। एग हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। आप चाहें तो सिर्फ वाइट पोर्शन डाल सकते हैं अगर आपको स्मेल की प्रॉब्लम है तो, बट अगर आप पूरा डालेंगे तो आपके बालों में जो शाइन, जो ग्लॉसीनेस आएगी, देखते बनेगी। इसे अच्छी तरह से विस्क कर लीजिए या फिर ब्लेंड कर लीजिए स्पून की हेल्प से ही।
और उसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा एग डालने के बाद, क्योंकि ये थोड़ा सा फ्रॉथी हो जाता है, बट फ़िक्र नहीं करिए, बहुत ही अच्छा कलर आएगा आपके बालों में। और कलर के साथ साथ आपका घर बैठे स्पा भी होने वाला है, एग जो डाला है आपने इसमें। चलिए अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद अब इसे हम अप्लाई कर लेते हैं। दोस्तों, मैं आज मेहँदी लगाने वाली हूँ इस टूथब्रश से। कोई भी पुराना टूथब्रश या एक्स्ट्रा टूथब्रश आपके पास होगा ही, उससे लगाइए, बहुत अच्छे से जड़ों में मेहँदी लगती है और बहुत अच्छा कलर आता है। नॉर्मल डाई वाले ब्रश से या फिर हैंड से इतनी अच्छी तरीके से नहीं लगता है। आपके बाल सुलझे हुए होने चाहिए, डीटैंगल कर लीजिएगा अपने बालों को, ये तो बताने की ज़रूरत नहीं है, ताकि अच्छी तरीके से मेहँदी लग जाए। और छोटे-छोटे सेक्शन लेके अच्छी तरीके से आप अप्लाई कर लें। जहाँ पे आपको ग्रे हेयर्स है वहाँ मैं तो अच्छी क्वांटिटी में लगा लेती हूँ, आप भी ऐसा कर सकते हैं। तो आंवला, हिबिस्कस, चाय का पानी और कॉफ़ी पाउडर का बहुत ही परफेक्ट कॉम्बिनेशन है जो आपके बालों को बहुत अच्छा कलर देगा। इसी तरह से अप्लाई करने के बाद हम एक बन बना लेंगे। ये देखिए, अच्छी तरीके से मैंने अप्लाई कर लिया है। और शावर कैप पहनना बिल्कुल मत भूलिएगा, मेहँदी ड्राई नहीं होनी चाहिए, इसलिए शावर कैप या कोई पॉलीथीन आप पहन के इसे दो घंटे के लिए छोड़ दें। उसके बाद नॉर्मल पानी से वॉश करें, ऑयलिंग करें और नेक्स्ट डे ही शैम्पू करें।
सो गाइस, उम्मीद है आज का हेयर पैक आपको काफी ज्यादा पसंद आया होगा। इसे ट्राई जरूर करिएगा। हफ्ते में एक बार मैं इसे यूज करती हूँ, तो वीकेंड पे आप भी इसे यूज कर सकते हैं। और चार हफ्तों तक जब आप इसे यूज करेंगे तो आप देखेंगे आपके बालों का कलर इतना बढ़िया हो गया है। बालों का कलर कभी फेड नहीं होता है, क्योंकि मैं तो इसे रेगुलरली लगाती हूँ। आप भी थोड़ा गैप कर सकते हैं, बट आप जब रेगुलरली लगाएँगे तो इसका कलर बहुत ही अच्छा आएगा। तो इसे ट्राई जरूर करिएगा, अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करिएगा। एग यहाँ पे ऑप्शनल है, अगर आप एग का यूज नहीं करना चाहते हैं तो आप दही का यूज कर सकते हैं, बट एग मैं यूज करना प्रेफर करती हूँ। थोड़ी सी स्मेल की प्रॉब्लम होती है, बट एग हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा है। जो लोग एग नहीं खाते हैं, अगर वो बालों में लगाते हैं तो बालों को बहुत ज्यादा प्रोटीन मिलता है, हमारे बाल हो जाते हैं ग्लॉसी एंड शाइनी, और किसी भी तरह की फ्रिजीनेस, ड्राइनेस, डलनेस भी नहीं रहती है। तो बालों को कलर करने के साथ साथ बालों में एक्स्ट्रा शाइन और ग्लॉसीनेस भी आ जाती है। घर बैठे आपका स्पा हो जाता है। तो आप चाहें तो एग का यूज करें, अगर आप नहीं चाहते हैं तो आप दही ऐड कर सकते हैं उसकी जगह पे। तो चलिए गाइस, वीडियो पसंद आई है तो इसे भर भर के लाइक कर दीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे किसी बढ़िया सी वीडियो के साथ। Till then take care and bye bye.